Hello students, this is VIDEO NO. 3 of Center of Mass, and this video we are going to study continuous mass systems. उनको, उनको मैं, उनके बारे में मैं आपको बताऊंगा भी कि उनको स्टडी करने का क्या तरीका है। जैसे आप अभी CONTINOUS MASS SYSTEMS के बारे में पढ़ोगे, इसी तरह से हम ट्वेल्थ क्लास में कॉन्टिन्यूस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशंस के बारे में पढ़ेंगे। लगभग सेम कॉन्सेप्ट पे चलते हैं ये दोनों, लगभग सेम, मैं एग्जैक्टली सेम नहीं बोलूँगा बट लगभग सेम कॉन्सेप्ट पे चलते हैं, इसलिए इसको सीखना बड़ा ज़रूरी हो गया कि अगर मेरे पे इस पे होल्ड बन गया तो आगे जाके मुझे प्रॉब्लम कम आएगी। तो CONTINOUS MASS SYSTEMS को हमने क्या सीखना है कि उसका सेंटर ऑफ मास कैसे कैलकुलेट करते हैं CONTINOUS MASS SYSTEMS का। एक्चुअली ये सब सीखने से पहले हम एक वर्ड सीखेंगे जिसका नाम है डेंसिटी। इस डेंसिटी को सीखने से पहले मैं आपको बताता हूँ कि हमारी जितनी भी बॉडीज़ हैं ना, जो भी हमारे थ्योरेटिकली मैं बात करूँगा, वैसे तो जितनी भी बॉडीज़ हम स्टडी करते हैं वो सारी की सारी थ्री डी हैं। जो आप अपने अराउंड कोई भी बॉडी ऐसे बता दो जो आपको वन डी दिखाई दे रही है, कोई भी ऐसी बॉडी नहीं है। आपकी कॉपी का पतला सा पेज भी थ्री डी है, चाहे वो आपको टू डी नज़र आ रहा है लेकिन एक प्लेन जैसा नज़र आता है, उसकी कुछ कुछ तो थिकनेस है ही है ना, ऐसा नहीं बोल सकते कि उसकी थिकनेस बिल्कुल ज़ीरो है, ठीक है। लेकिन स्टिल हम जब पढ़ते हैं ना तो हम उसको तीन कैटेगरीज में डिवाइड करेंगे। ये बात को समझना, मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ इसका क्या क्या मीनिंग है। एक होगी वन डी बॉडीज़, एक हो गई टू डी बॉडीज़ और एक हो गई थ्री डी बॉडीज़। जब मैं वन डी इस ये अभी डेंसिटी वर्ड को हमने समझना है इसके लिए, ये वन डी के लिए, टू डी के लिए और थ्री डी के लिए। पहले वन डी बॉडी कौन सी हुई, जैसे आपकी रॉड, एक रॉड ले ली मैंने, ठीक है, इसको वन डी बॉडी कहेंगे। वायर वन डी बॉडी, क्यों? क्या वो थ्री डी नहीं है? बिल्कुल थ्री डी है, लेकिन उसके बाकी डायमेंशंस उसकी लेंथ से बहुत कम है, बहुत ज़्यादा कम है, इसलिए हम अपने एनालिसिस के लिए उसको वन डी मान के चलें तो उसमें हमें कोई खास प्रॉब्लम नहीं आती। और भी रीजंस हैं, लेकिन अभी पहले मैं अभी जो आप अंडरस्टैंडिंग के लिए आहिस्ता आहिस्ता हम डेवलप करेंगे, इस बात को पहले अंडरस्टैंड करो कि जैसे रॉड है, वायर है, ठीक है, रॉड वायर, इस तरह की चीज़ें जब भी आपको दिखाई देंगी तो आपने क्या बोलना है, they come under one D bodies, ठीक है। वन डी बॉडी एक ये होगी रिंग, रिंग अगर रिंग को काट के खोल दो, बड़ा कर दो तो वो भी एक रॉड जैसी बन जाती है, ठीक है, तो वो भी क्या हो गई आपकी, ठीक है, वन डी बॉडी। तो वन डी बॉडीज जो हैं, एक होगी ये वाली, ये जैसे ये, ये रॉड बनाई है मैंने, इसकी जो हाइट है और इसकी जो ब्रेड्थ है वो इसके लेंथ के कंपैरिजन में बहुत बहुत कम है, तो इसलिए हम इसको क्या मान लेते हैं, वन डी बॉडी। तो इसकी एग्जांपल्स आप अपने पास याद रखो, रॉड, वायर, ठीक है, रॉड, वायर, रिंग, ठीक है, ये it all comes under one D bodies. फिर आ गया two D bodies. Two D bodies में क्या याद रखोगे? टू डी बॉडीज में मैं बताता हूँ आपको, प्लेन, लैमिना, आपकी कॉपी का पेज, डिस्क, जब ऐसे वर्ड्स बोले जाएंगे, लैमिना, लैमिना वर्ड बोला जाता है, प्लेन लैमिना, ठीक है, डिस्क, कॉपी का पेज जैसा, ऐसे कॉपी का पेज तो नहीं आपके बोलेंगे, लेकिन हमने माइंड में रख सकते हो कि ऐसी बॉडीज को हम क्या मानेंगे, टू डी बॉडीज। क्या मानेंगे? Two D bodies. एक और एग्जांपल देता हूं आपको, हॉलो स्फीयर। हॉलो स्फीयर जैसे रबर की बॉल होती है एक, जैसी रबर की बॉल होती है, और रबर की बॉल को आप अंदर से बिल्कुल हॉलो है, अंदर से हॉलो है, जब उसको काट के सरफेस काट के बिल्कुल बनाओगे तो वो क्या बन जाएगा, एक सरफेस बन जाएगा। एक सरफेस बन जाएगा तो उसके लिए वो, वो क्या बना हमने, two D body. Hollow sphere is a two D body, ध्यान रखना है। फिर उसके बाद आ गया थ्री डी। थ्री डी तो बाकी सब, बाकी सब थ्री डी है, कोन, सिलेंडर, क्यूबाइड, क्यूब, सब कुछ, सब कुछ, everything else is is a three D body, ठीक है। Majority bodies are three D body, लेकिन वन डी और टू डी के बारे में हमें ऑब्वियसली डिस्कस करना था, इसलिए वो मैंने आपको कुछ बॉडीज बता दी, और करते जाएंगे तो आपको और क्लैरिटी आती जाएगी। इसीलिए वन डी बॉडीज के लिए डेंसिटी की के लिए अब जब हम बात करेंगे, ठीक है, ऐसे डेंसिटी आपकी क्या होती है, मास अपॉन वॉल्यूम। मैंने आपको बताया ना, मास अपॉन वॉल्यूम, आप जब भी डेंसिटी पढ़ते हो तो मास अपॉन वॉल्यूम ही पढ़ा है आपने, के जी अपॉन मीटर क्यूब। लेकिन अब यहाँ पे एनालिसिस के लिए ये मैंने आपको बताया भी, ये सेम कॉन्सेप्ट आएगा आपका चार्ज के लिए in class twelfth, same concept charge के लिए आता है वहां पे, ठीक है। यहाँ पे जैसे हम MASS SYSTEMS बोल रहे हैं, वहां पे चार्ज सिस्टम्स होंगे, चार्ज डिस्ट्रीब्यूशंस होंगे। ये मास डिस्ट्रीब्यूशन है, वो चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है, ठीक है। तो इस तरह से, तो वन डी बॉडीज के लिए क्या आएगा, वन डी बॉडी में आएगा मास अपॉन लेंथ, इसमें सिर्फ एक ही डायमेंशन है लेंथ, इसलिए मास अपॉन लेंथ, और इसको रिप्रेजेंट करेंगे हम लैम्डा के साथ, लैम्डा के साथ, ठीक है, लैम्डा याद रखना। टू डी बॉडीज के केस में mass upon area, mass upon area, इसको रिप्रेजेंट करेंगे सिग्मा के साथ, किसके साथ, सिग्मा के साथ। और थ्री डी बॉडीज के केस में, थ्री डी बॉडीज के केस में वो तो सिंपल है, वो तो आपको मालूम ही है, मास अपॉन वॉल्यूम, और इसको रिप्रेजेंट करते हैं हम रो के साथ, किसके साथ, रो के साथ, ठीक है, ठीक है। अब यहां पे इसका, अब ये बताते जाओ, जैसे लैम्डा के यूनिट्स क्या होंगे, लैम्डा के क्या यूनिट्स होंगे, common sense, KG upon metre. Sigma के क्या यूनिट्स होंगे, केजी अपॉन मीटर स्क्वायर। और रो के क्या यूनिट्स होंगे, केजी अपॉन मीटर क्यूब। इसमें बताने की कोई बात ही नहीं थी वैसे, लेकिन आपको पता होना चाहिए, इसको अपने पास नोट करके रखो जितनी बातें मैंने आपको अभी बताई।
ठीक है, ये सिंपल सिंपल बातें हैं, कुछ भी मुश्किल नहीं है इसके अंदर। इस सब चीज़ को अच्छे से अंडरस्टैंड करो। ये छोटी छोटी कहानी थी जिसको हमने डिस्कस किया। अब आगे जाके इन सब चीज़ों का रोल है। मैं आपसे पूछूँगा कि भाई हॉलोस्फीयर आ गया, बताओ सिग्मा यूज़ करूँ, लैम्डा यूज़ करूँ कि रो यूज़ करूँ? आपने बोलना है सिग्मा। डिस्क आ गई, मैंने क्या यूज़ करना है, सिग्मा, लैम्डा या रो? तो मैं आपने बोलना है सिग्मा। फिर मैं बोलूँगा आपको रॉड के लिए क्या यूज़ करना है, आपने बोलना है लैम्डा। रिंग के लिए क्या यूज़ करना है, लैम्डा। ठीक है, बाकी जो हैवी बॉडीज़ आएँगी जब उनके केस में हम डिस्कस करेंगे तो आपको सामने सामने नज़र आएगा कि उसके केस में हम क्या करते हैं, उस उस केस में हम सीधा सीधा ये रो ही यूज़ करते हैं जो नॉर्मल आपकी डेंसिटी होती है, जो नॉर्मल डेंसिटी है। अब समझना है कि कॉन्टिन्यूस बॉडीज़ के साथ कैसे डिस्कस, कैसे कैसे डील किया जाता है, कैसे डील किया जाता है, ये हमने अच्छे से सीखना है। अगर आपने ये सीख लिया तो आपको मैंने पहले बता दिया कि आपका एक प्रॉब्लम आपकी ट्वेल्थ क्लास की थोड़ी सी ख़त्म हो जाएगी। ठीक है, अगर आपको इसको अच्छे से सीखा, क्योंकि स्टार्टिंग स्टार्टिंग में इसको थोड़ा अडेप्ट करना स्टूडेंट के लिए मुश्किल हो जाता है, ये भी मैं आपको बता देता हूँ। तो इसलिए लेकिन अच्छे से आप एक एक मेरी बात सुनोगे। जैसे अब ये कॉन्टीन्यूस सिस्टम है, ये एक कॉन्टीन्यूस रॉड है। आपने सेंटर ऑफ मास निकालना सीखा था पॉइंट मासेस का, ठीक है, पॉइंट मासेस हों तो उसका आप सेंटर ऑफ मास आपको निकालना आता है। मैंने बोला ठीक है पॉइंट मास आता है, आप क्या करो, इसके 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 टेन पीसीस कर लो, इसके टेन टुकड़े कर लो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, चलो आठ ही हुए तो आठ ही कर लो, ठीक है, टेन आठ पीसीस मैंने इसके कर लिए, ठीक है। फिर मैं बोलूँगा हर एक का आप सेंटर ऑफ मास बोलो कितना होगा, हर एक का सेंटर ऑफ मास निकाल दो, ठीक। और फिर वो वाला फॉर्मूला लगाओ, कौन सा, M one X one, M two X two, इस तरह से करके फॉर्मूला लगाओ और इसके साथ डील करो। अब प्रॉब्लम यहाँ ये आती है कि आप ये जो टुकड़ा आपका बन रहा है इसके भी तो फर्दर और कितने पीसीज हैं, ठीक है। इसलिए इन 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 कॉन्टिन्यूस बॉडीज को स्टडी करने के लिए हमारा जो टुकड़ा होगा वो जितना छोटा होगा उतना रिजल्ट आपको बेटर मिलेगा, ठीक है, उतना रिजल्ट आपको बेटर मिलेगा। इसलिए हमने क्या किया, हमने कहा देखो इस इन्हीं क्वेश्चंस को करने के लिए हम कैसे डील करते हैं आप इस बात को समझोगे। हमने कहा इसमें एक बिल्कुल छोटा टुकड़ा ले लो जिसका विड्थ कितनी है, बहुत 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 कम। अब बहुत बहुत कम है लेकिन मेरे को थोड़ी बहुत बनानी पड़ेगी। मैं मैं अगर इतनी भी बना दूं तो आपने नहीं बोलना है कि सर आपने तो बहुत बड़ी बना दी। अरे हमने थ्योरेटिकली लिखना है कि बहुत कम है, क्योंकि हमने एग्जामिनर को दिखाना भी तो है कुछ। इतनी छोटी बना दोगे कहाँ लिखेंगे फिर हम उसका, उसकी विड्थ वगैरह के बारे में। तो इसलिए ये नहीं घबराना कि आपने इतनी बड़ी क्यों बना दी सर, हमें मालूम है। जब मैंने मैंने बोलना है इसकी विड्थ कितनी ली हमने, डी एक्स, कितना डिस्टेंस लिया यहां से लेके यहां तक, एक्स, और एक्स डिस्टेंस पे मैंने एक स्ट्रिप ली, बड़ी छोटी सी स्ट्रिप, बड़ी छोटी सी मास लिया, जिसको मैंने क्या बोला, डी एक्स। इस टोटल लेंथ कितनी है इस रॉड की, एल, ये समझे। और ये यूनिफॉर्म रॉड है। यूनिफॉर्म रॉड मतलब इसका लैम्डा हर जगह क्या है, सेम है। लैम्डा हर जगह सेम होने का मतलब है, जैसे आप नॉर्मली एक वुड की रॉड देखते हो, जैसे एक स्टिक देखते हो आप वुड की, वो यूनिफॉर्म ही होती है बिल्कुल बिल्कुल, जो पतली मतलब जो आपकी बिल्कुल राउंड हो और जिसकी अब ऐसी अगर हो, ऐसी हो, इस शक्ल की भी कई बार आपको ऐसे टुकड़ा मिल गया मान लो कोई, तो ये यूनिफॉर्म नहीं ना है। यहाँ पे इसके इस, इस मान लो, मान लो मैंने ये एक ये, ये लिया वन मीटर का, इधर भी लिया वन मीटर का, क्या इस वन मीटर का मास और इस वन मीटर का मास सेम है? नहीं है। और मान लो मैंने एक ऐसी रॉड ली जिसके अंदर, जिसके अंदर आधा, आधा आयरन था, आधा, आधा कॉपर था, इधर तक आयरन था, इधर तक कॉपर था। अब ये क्या यूनिफॉर्म है? बिल्कुल यूनिफॉर्म नहीं है, बिल्कुल यूनिफॉर्म नहीं है। इसके आयरन वाले पार्ट का मास ज़्यादा होगा, उस वाले पार्ट का मास कम होगा। या मतलब एक ही रॉड है जो डिफरेंट डिफरेंट मटेरियल्स के साथ बनी हुई है, ठीक है, तो वो नॉन यूनिफॉर्म होगी। वो अगला क्वेश्चन करेंगे हम नॉन यूनिफॉर्म वाला। आप पहले यूनिफॉर्म वाले को अंडरस्टैंड करो कि यूनिफॉर्म वाले को हम कैसे सॉल्व करेंगे। इन बातों को अच्छे से अंडरस्टैंड करके रखना है आपने, और आपको ये बहुत बेनिफिट देंगी आगे जाके, ठीक है। अब इसी को यूज़ करके जब हम क्या कहते हैं कि हमने एक ये छोटा सा मास लिया और ऐसे हमने इन्फिनाइट मासेस ले लिए। कितने? इन्फिनाइट। मैंने बोला ना जितना छोटा ये टुकड़ा होगा उतना आपके लिए बेटर होगा, ठीक है। इसलिए फिर हम जब सेंटर ऑफ मास की बात करते हैं ना, जैसे हम एक्स सी ओ एम की बात करेंगे इस पूरे रॉड के एक्स सी ओ एम की, इक्वल टू क्या होगा? इक्वल टू होगा इंटीग्रेशन। देखो मैं आपको बताता हूँ, आप अभी तक एक्स सी ओ एम क्या लिख रहे थे? अभी तक आप लिख रहे थे M one X one plus M two X two plus dash dash dash, ठीक है, upon M one plus M two plus dash dash dash, ऐसे लिख रहे थे जब आपके डिस्क्रीट सिस्टम थे जहाँ पे आपको मासेस कितने हैं वो पता होते थे, ठीक है। यहाँ पे कितने मासेस हैं, इन्फिनाइट ऐसे छोटे छोटे मासेस हैं, ठीक है, इसलिए यहाँ पे ऐसे नहीं लिख सकते, ठीक है। तो यहाँ से ही लेकिन कॉन्सेप्ट आया, क्या आपने एक्स यू एम को क्या लिख सकते हो, आप जरा ध्यान देना इसको कैसे लिख सकते हैं, जरा ध्यान अच्छे से देना। इसी चीज़ को हम लिख सकते हैं ऐसे, देखो sigma M I X I ऐसे लिखते हैं, प्लीज सीखना है, अपॉन सिग्मा एम आई, और sigma goes from I to N, जितना, जितने, जितने मासेज हों आई टू एन। बस खोलो इसको सिग्मा को, क्या बनेगा, आई की जगह डालो पहले, I goes from one to N, I goes from one to N. अच्छा नहीं लिखा ना मैंने, मैं इधर दोबारा लिख देता हूँ। X C O M equal to, इसी, इस चीज़ को लिख रहे हैं एक शॉर्टकट तरीके में, sigma M I X I upon sigma M I, ठीक है। आई गोज फ्रॉम, ऊपर वाले सिग्मा भी यही लिखना है, वन टू एन, ऊपर वाले सिग्मा भी यही लिखना है, तो बन गया ये। इसका शॉर्टकट तरीका होता है लिखने का, ये आपको भी आना चाहिए, बिल्कुल आना चाहिए, ठीक है। इसी बेसिस पे अब इसी क्वेश्चन को हम जब करेंगे तो कैसे करेंगे वो भी मैं आपको, अब एक्स सी ओ एम को कैसे लिखेंगे, देखो ये आपका फार्मूला था, मैं एक बार दोबारा लिख देता हूँ आपको। ये देखो, इसको, इसी चीज़ को आप कैसे लिख सकते थे, एक्स सी ओ एम या एक्स सी एम भी मैं लिखता हूँ कई बार, वो भी चलेगा, equal to sigma M I X I upon sigma M I. और, और वाई सी ओ एम क्या लिखोगे, sigma, sigma M I X I, sorry Y I upon sigma M I. और I goes from one to N, ऊपर भी यही लिखना है, one to N, I goes from one to N, ये आपने लिखना है, अच्छे से इसको लिख के रखो, ऐसे भी लिखने का इसका तरीका है, ठीक है। अब जब हम इंटी-, जब हम कॉन्टिन्यूस बॉडीज की बात करते हैं जहां पे हमारे को पता ही नहीं है कि आई गोज फ्रॉम कितने टू कितना, जो कि यहां पे तो इन्फिनाइट है ऐसे छोटे छोटे मासेस, तो वहां पे हम इंटीग्रेशन यूज करते हैं। और इंटीग्रेशन जब यूज करते हैं तो कैसे लिखेंगे इसको, इसी चीज को कैसे लिखेंगे, sigma will be replaced by integration और M I will be replaced by D M. देखो ध्यान से, M I will be replaced by D M, यहां लिखेंगे एक्स, एक्स is the, मैं अभी लिखवाऊंगा यहां पे, पहले आप इसको छोड़ दो और इसको लिखेंगे नीचे भी सिग्मा डी एम। ये मैंने किसके लिए लिखा, एक्स यू एम के लिए। वाई सी यू एम के लिए आप खुद लिखो, जिसमें आप लिखोगे sigma D M Y upon sigma D M, sorry sigma नहीं, integration D M X divided by integration D M. D M क्या है, D M is the mass of this strip. इस स्ट्रिप जो है ना, इसका मास है डी एम, इसका ये जो स्ट्रिप हमने ली है यहां, इसका मास जो है वो कितना है, डी एम। फाइन, एक बात ये। और एक्स क्या है, what is x? X है centre of mass, centre of mass कितनी दूर है, कहां से, एक एंड से जहां से आपने एक्स लिया ना, सेंटर ऑफ मास की दूरी कितनी है, ठीक है, सेंटर ऑफ मास की, अ, दूरी कितनी है, मैं आपको लिखवा देता हूं इसको अच्छे से, इसको आप अच्छे से लिख लो। X coordinate of centre of mass of DM, ठीक है, डीएम मास, आप इसको लिखो अच्छे से। एक्स क्या है, एक्स को लिखो, एक्स कोऑर्डिनेट ऑफ, इंपॉर्टेंट है लिखना, मैं बता रहा हूं आपको, X coordinate of, X coordinate of centre of mass, X coordinate of centre of mass of DM mass, ठीक है, एक्स कोऑर्डिनेट, ठीक है। अब बोलोगे एक्स कोऑर्डिनेट का क्या मतलब हुआ, मैं बताता हूं आपको। मतलब जैसे आपका ये जो सेंटर ऑफ मास था यहाँ पे, ये वाला, इसका, इसका सेंटर ऑफ मास यहाँ होगा कहीं पे, ये कितनी दूर है, कितना दूर है एक्स, मतलब मान लो कि हमने ये एक्सिस ली हुई है, ये एक्स एक्सिस वाई एक्सिस ली है, ये एक्स एक्सिस वाई एक्सिस ली है, तो ये इधर से ओरिजिन से कितनी दूर है एक्स, तो ये हो गया इसका एक्स कोऑर्डिनेट। तो एक्स कोऑर्डिनेट, तो ये फॉर्मूला आपने याद रखना है, इससे आपके सारे क्वेश्चन CONTINOUS SYSTEMS के यूज करके हो जाएंगे। मैंने सिर्फ एक्स यू एम के लिए लिखा है, आपने वाई सी यू एम के लिए भी लिख के रखना। अब देखो इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं कैसे। अब देखो इसी रॉड के लिए हम किस तरह से चलेंगे, हमारी अप्रोच क्या रहेगी मैं बताता हूं आपको। हम लिखेंगे X C O M equal to integration D M किसके बराबर है वो ये निकालना पड़ेगा पहले, पहले ये नहीं स्टार्ट करो, आप सीधा लिखो क्या डी एम किसके बराबर है, मैं लिखता हूं लैम्डा, क्योंकि लैम्डा यूज होगा यहां पे, जो एम बाई एल के बराबर है, जो एम बाई एल के बराबर है लैम्डा, ठीक है। मतलब क्या हुआ, एक मीटर लेंथ की पर यूनिट लेंथ मास कितना है, तो हमें कितने, कितने लेंथ की मास की चाहिए, डी एक्स लेंथ की, इसलिए लैम्डा डी एक्स हो गया डी एम। याद रखो ये ऐसे निकालते हैं लैम्डा डी एक्स। फिर एक्स यू एम निकाला जब, तो क्या लिखेंगे, क्या लिखेंगे एक्स यू एम के लिए, इंटीग्रेशन डी एम की जगह क्या लिखेंगे, लैम्डा डी एक्स, और एक्स, एक्स तो है ही, एक्स क्या है, एक्स कोऑर्डिनेट। अभी मैंने आपको बताया आपकी रॉड कहां पड़ी है, यहां पड़ी है आपकी रॉड, उसका जो डी एक्स आपने लिया उसका एक्स कोऑर्डिनेट क्या है, वो आपने खुद लिया एक्स दूरी पे है, तो इसलिए x divided by integration lambda d x, lambda d x. अब इसको सॉल्व करना है हमने। इसको सॉल्व करने से पहले लिमिट्स क्या होंगी, लिमिट्स लेते टाइम आपने ये देखना है कि अगर आप ये वाली रॉड, ये जो आपने स्ट्रिप ली, ये आप इस रॉड में कहां कहां ले सकते थे, आपने यहां ली ना, तो एक्स की वेरिएशन कहां से कहां तक हो सकती है, यहां से लेके यहां से लेके यहां तक, ठीक है। ये स्ट्रिप यहां पे भी हो सकती थी, यहां पे भी हो सकती थी, इस पूरी लेंथ में कहीं, तो zero to L, zero to L, ये कहानी है। अब इसको सॉल्व करेंगे, देखो लैम्डा बाहर निकालो, लैम्डा बाहर निकाल दो, लैम्डा बाहर निकाल दो, ठीक है। Integration x d x upon lambda integration d x zero to L, zero to L, ठीक है। एक्स की integration x square upon two, lambda lambda cancel हो गया पहले ऊपर नीचे से, खत्म कर दो उसको, ठीक है। तो जीरो टू एल, तो एक्स डी एक्स की इंटीग्रेशन क्या होगी, यहां लिखता हूं x square upon two X square upon two और डिनोमिनेटर में डी एक्स है सिर्फ, ठीक है। ये इंटीग्रेशन डी एक्स बहुत बार आएगा ये, इसकी इंटीग्रेशन क्या होती है, एक्स बताई हुई है मैंने जब आपको इंटीग्रेशन सिखाई है, एक्स। दोनों की लिमिट्स क्या हैं, zero to L, zero to L. जब इसको सॉल्व करोगे लिमिट्स डाल के तो आंसर क्या आएगा, L by two, L by two. तो सेंटर ऑफ मास कहाँ लाई करेगा यूनिफॉर्म रॉड का, वैसे भी आपको पता होना चाहिए सिमेट्रिकल सेंटर पे, सिमेट्रिकल सेंटर, उसका सेंटर कहाँ है भाई, यूनिफॉर्म रॉड है ना। आप खुद, मैंने आपको वो एक फिंगर वाली एग्जांपल भी दी थी कि अगर आप ऐसे अपनी, अगर एक रॉड को आपने इस पे अगर होल्ड करके रखना है तो कहाँ रखोगे उसको होल्ड करके कि वो बैलेंस रहे, बिल्कुल सेंटर में। हाँ, हो सकता है आपको वो सेंटर पूरा लोकेट करना मुश्किल हो जाए, लेकिन वो बिल्कुल सेंटर पे लाई करेगा तो एल बाई टू पे आएगा, क्योंकि ये रॉड यूनिफॉर्म थी। अगर रॉड यूनिफॉर्म ना हो, एक साइड का मास ज़्यादा हो, दूसरी साइड का मास क्या हो, कम हो, फिर एल बाई टू पे आंसर नहीं आएगा, फिर एल बाई टू पे आंसर नहीं आएगा। ये समझना है हमने इस बात को, ठीक है। तो ये इसको एल बाई टू, तो सेंटर ऑफ मास कहाँ लाई करता है एक यूनिफॉर्म रॉड का, एल बाई टू पोजीशन पे। ये हमने ड्राइव किया है यहाँ, देखो आपको डायग्राम खुद ही बोल रही है सब कुछ। तो ये एक नॉन यूनिफॉर्म रॉड है, ठीक है। नॉन यूनिफॉर्म रॉड होने की वजह से, बाकी तो रॉड देखने में तो ना आपको नॉन यूनिफॉर्म लगेगी, ठीक है। आपने ऐसे ही बनानी है, आप मटेरियल कुछ इस तरह का है, आपने उस पर नहीं ध्यान देना है। यही है कि जब नॉन यूनिफॉर्म होगी ना, वो लैम्डा की आपको वैल्यू ज़रूर दे के रखेगा हमेशा, उसके बिना नहीं हम निकाल सकते ये। तो लैम्डा की वैल्यू क्या दे के रखेगा, जैसे ये मैंने यहाँ पे दी है lambda naught x, lambda naught x मतलब कि एक्स के साथ इसका जो है, और एक्स भी बताएगा आपको कि कहाँ है ये लैम्डा नॉट एक्स, मतलब जैसे जैसे एक्स चेंज होता जा रहा है लैम्डा बढ़ता जा रहा है, इसका मतलब ये हुआ। एक्स इक्वल टू वन पे लैम्डा की value lambda naught, x equal to two पे लैम्डा की वैल्यू टू लैम्डा नॉट, मतलब कि वैसे वैसे डेंसिटी बढ़ती जा रही है। है कोई ऐसी चीज, स्टार्टिंग में मान लो वुड है, आगे जाके आयरन हो गया, उसके आगे जाके स्टील हो गया, उसके आगे जाके गोल्ड हो गया, ठीक है। तो इस तरह से आहिस्ता आहिस्ता करके वो रॉड जो है उसकी जो, अम, उसका जो लैम्डा है वो इंक्रीज करता जा रहा है, ठीक है। ये हमने ले लिया। बाकी फॉर्मूला सारा वही है, इंटीग्रेशन सारी कहानी है जो आपको पीछे करवाया, बिल्कुल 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 सेम है, सिर्फ इंटीग्रेशन डिफरेंट नजर आएगी आपको। मैं आपको बता देता हूँ, आप डायरेक्टली अब टाइम वेस्ट किए बिना मैं यहाँ लिखता हूँ X C O M equal to X C M equal to integration zero to L, वही सारा सारा कॉन्सेप्ट वही है, ठीक है, वो उसमें कोई डिफरेंस नहीं है, सिर्फ आपको क्या डालना है मैं बताता हूँ आपको, ठीक है। आपने पिछली बार डीएम क्या लिखा था बताओ, डीएम किसके बराबर लिखा था, डीएम आपने लिखा था लैम्डा, यहां पे भी वही लिखना है, लैम्डा नॉट एक्स है, क्योंकि लैम्डा की वैल्यू ही लैम्डा नॉट है, लैम्डा नॉट एक्स है, तो lambda naught x d x, Lambda naught x d x, क्योंकि आपका डी एक्स जो है वो कितने डिस्टेंस पे है, जो आपका डी एक्स है वो कितने डिस्टेंस पे है। अगर डी एक्स टू डिस्टेंस पे होता तो आपका, आपका यहां पे लैम्डा क्या होता, टू डी एक्स, एक्स की जगह सॉरी टू लैम्डा नॉट, मतलब जितना जितना आप एक्स की वैल्यू लोगे, जितना दूर, यहां पे मान लो x equal to one point five है, ठीक है, यहां पे मान लो एक्स की वैल्यू वन पॉइंट फाइव है, यहां पे अगर आप डी एक्स यहां लेते और वन पॉइंट फाइव होता तो फिर आपका लैम्डा कितना होता, one point five into lambda naught, one point five into lambda naught. लेकिन हमने क्या समझा इधर, जो इंपॉर्टेंट बात है वो ये कि हमने यहां पे, हमने जो डी एक्स लिया हुआ है वो कितने डिस्टेंस पे लिया है, एक्स डिस्टेंस पे, इसलिए, इसलिए आपने एक्स की जगह क्या डाला, एक्स। अगर टू डिस्टेंस पे लेते तो क्या डालते, टू, ठीक है, तो आपने लेकिन यहां पे हमेशा एक्स ही डालना है, तो इसलिए क्या आ गया D M equal to lambda naught x d x, ये आ गई डी एम की वैल्यू, वो डाल दो यहां, आपका फॉर्मूला डी एम है ना, लैम्डा नॉट एक्स, ठीक है, डी एक्स, और एक ये हो गया डी एम, ये हो गया डी एम, एक्स लेकिन एक खुद भी है, ठीक है, और यहां पे नीचे क्या आएगा, डी एम सिर्फ, ये आ गया। अब सारी कहानी किसकी बच गई, इंटीग्रेशन की, ठीक है। लैम्डा नॉट दोनों जगह से कॉमन आएगा वो कट जाएगा, लैम्डा नॉट दोनों जगह से कॉमन आएगा वो कट जाएगा, उसको काट दिया मैंने, और मैंने ऊपर क्या लिखा, देखो ध्यान से, मैंने ऊपर लिख दिया एक्स स्क्वायर डी एक्स, नीचे लिख दिया, दिखा एक्स डी एक्स। क्या फर्क पड़ा बताओ, इंटीग्रेशन थोड़ी सी चेंज हो गई और क्या हो गया, इंटीग्रेशन थोड़ी सी चेंज हो गई, लिमिट्स वही हैं जो आपने पहले से लिखी हैं, लिमिट्स वही हैं, लिमिट्स क्या हैं, zero to L, zero to L, ठीक है। तो क्या बन गया ये, ये बन गया x cube upon three, x cube upon three upon x square upon two, ठीक है। लिमिट्स डाल दो, इधर लिख दो limits, zero to L, zero to L, ठीक है। एक बन गया एल क्यूब अपॉन थ्री, एक बन गया एल स्क्वायर अपॉन टू, ठीक है। तो एक्स कैंसिल हो गया, आपको दिखाई दे रहा है। तो क्या आंसर आ गया इसका, आप देखो ध्यान से, ये बन गया L cube upon three multiplied by two upon L square. तो आंसर बन गया आपका two by three L, two by three L, ये समझा हमने इधर से। तो इसकी जो, इसका जो सेंटर ऑफ मास आया वो टू बाई थ्री एल पे आया। देखो जो पिक्चर मैंने पहले बनाई थी वो दोबारा बना दी आपके लिए। सेंटर ऑफ मास कहाँ लाई कर रहा है, two by three L position पे लाई कर रहा है वहां से। ये बात आपने समझनी इंपॉर्टेंट है यहां पे। और ऐसा क्यों हुआ ये भी मैं आपको बता देता हूं, क्योंकि यहां डेंसिटी थी कम, यहां मास था कम, यहां मास है ज्यादा।
ये वाला पोर्शन मास ज़्यादा है तो सेंटर ऑफ मास कहाँ शिफ्ट करता है हमेशा, जहाँ पे मास ज़्यादा हो। समझने के लिए, बाकी नहीं भी समझ आए तो ये वैल्यू आपको पता होनी। ये ये नहीं बोलना नॉन यूनिफॉर्म रॉड का centre of mass two by three L पे होता, नो, वो तो लैम्डा दिया था उसने, ये वो तो नॉन यूनिफॉर्म रॉड के केस में कुछ भी दे सकता है, ये भी दे सकता है आपको, ये भी दे सकता है आपको, ये भी दे सकता है आपको, ये भी दे सकता है, कुछ भी दे सकता है। फिर सारी इंटीग्रेशन की कहानी है, जो लैम्डा दिया होगा वो वैल्यू आपने डाल देनी है, उसके अकॉर्डिंग आंसर आ जाएंगे। तो इंटीग्रेशन आनी चाहिए इन क्वेश्चंस के लिए। Thank you very much.